Good morning class two. आज हम करेंगे हिंदी का व्याकरण। व्याकरण में आज हम, हमारा जो विषय है वो है हमारा सर्वनाम। सर्वनाम करने से पहले हमें संज्ञा का जानना ज़रूरी होता है, जो हम इससे पहले आपकी कक्षा में ले चुके हैं। संज्ञा आप सभी को पता है, जितने भी नाम होते हैं, व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि सर्वनाम किसे कहते हैं? तो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है सर्वनाम की परिभाषा। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। तो संज्ञा के संज्ञा के स्थान पर, यानी जितने भी नाम हैं, उसकी जगह पे जो भी शब्द हम प्रयोग में लाते हैं, उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। अब सरल शब्दों में समझा जाए तो सर्वनाम, जो सबका नाम हो, संज्ञा जो होती है वो सबका नाम नहीं हो सकती है। मेरा नाम जो है वो सबका नाम हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन सर्वनाम सबका हो सकता है। कैसे हो सकता है अभी पता लगेगा। सर्वनामों के सब सभी नामों के बदले में जो शब्द आते हैं वो उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। आपके, मेरे, आपकी मम्मी के, आपके पापा के, आपके भाई के, दादा के, स्कूल के बदले में जो भी शब्द आता है, बदले में जो भी हम प्रयोग करते हैं वो सारे हमारे क्या हो गए, सर्वनाम हो गए। कैसे होते हैं अभी आपको। सर्वनाम यानी सबके लिए एक नाम, इसका प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है, कहीं और नहीं करते हम। सर्वनाम का प्रयोग नाम की जगह पर किया जाता है। एक ऐसा नाम जो मेरा और आपका अलग-अलग है, लेकिन सर्वनाम क्या होगा, वो आपका और मेरे दोनों के लिए सेम हो सकता है। कैसे हो सकता है, चलिए अब जैसे मैं, मैं मैं अपने लिए भी यूज़ करती हूँ, आप अपने लिए भी मैं यूज़ करते हैं। मैं कहूँ कि मेरा नाम, मैं स्कूल जा रही हूँ, तो आप भी कहेंगे मैं भी स्कूल जा रहा हूँ, तो हम दोनों का नाम क्या हो गया, मैं। इसे हम अच्छे से समझते हैं, आइए देखें कैसे। अब आप देखिए यहाँ पर क्या है, राधा सातवीं कक्षा में पढ़ती है, वह पढ़ाई में तेज़ है, उसके सभी मित्र उससे प्रसन्न रहते हैं, वह कभी भी स्वयं पर घमंड नहीं करती है, वह अपने माता-पिता का आदर करती है। अब यहाँ देखिए, राधा सातवीं कक्षा में पढ़ती है। अब यहाँ पे सभी कुछ बातें वो राधा के लिए कही गई, क्या बार बार लेकिन राधा का हमने प्रयोग किया? नहीं। राधा की जगह हमने क्या यूज़ किया? हम कहने को ये भी कह सकते थे राधा सातवीं कक्षा में पढ़ती है, राधा पढ़ाई में बहुत तेज़ है, राधा के सभी मित्र उससे प्रसन्न रहते हैं, राधा से प्रसन्न रहते हैं, राधा कभी भी राधा पर घमंड नहीं करती, राधा राधा के माता-पिता का आदर करती है। कितना अजीब लग रहा है इस तरह से बोलना, लेकिन आपने देखा कि ऊपर लिखे अनुच्छेद में राधा के स्थान पर हमने कौन-कौन से शब्दों का प्रयोग किया? वह, उसके, उससे, स्वयं, अपने आदि शब्दों का प्रयोग हुआ है। अतः यह सभी शब्द क्या हैं? सर्वनाम हैं। इस प्रकार संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं।
जैसे मैं, तू, वह, आप, कोई, यह, ये, वे, हम, तुम, कुछ, कौन, क्या, जो, सो, उसका आदि सर्वनाम शब्द हैं। अन्य सर्वनाम शब्द भी इन्हीं शब्दों से बनते हैं, जो लिंग, वचन, कारक की दृष्टि से बदल जाते हैं। मतलब लिंग के हिसाब से बदल जाएँगे ना, जिसका जैसा लिंग होगा। जिसे राधा नृत्य करती है, राधा का गाना भी अच्छा होता है, राधा गरीबों की मदद करती है। अब अजीब लग रहा है तो हमने क्या किया, पहले हमने सिर्फ एक बार राधा का किया, अब हम ये बात जिसके बारे में करें उसके बारे में तो बोलना पड़ेगा। राधा नृत्य करती है, उसका गाना भी अच्छा होता है, फिर गरीबों की मदद करती है। आप, अपना, यह, इस, इसका, वह, उस, उसका, ये सब क्या है, हमारे सर्वनाम के ही उदाहरण हैं। अब है सुभाष एक विद्यार्थी है। अब आप इसको देखिए, ग्रीन वाले इसको आप, आप देखेंगे सुभाष एक विद्यार्थी है, वह रोज़ स्कूल जाता है। कौन जाता है? सुभाष। लेकिन अब क्या हमने सुभाष नहीं बोला। उसके पास सुंदर बस्ता है। किसके पास? सबको पता लग रहा है क्योंकि हम बात सुभाष की कर रहे हैं। सुभाष के पास सुंदर बस्ता है। सुभाष, उसे घूमना पसंद है। किसको? सुभाष को। तो जब हम सुभाष के बदले में जो शब्द हमने यूज़ किए, हमने यूज़ किए वह, उसके, उसे। ठीक है, अब मैं बोलूँ कि मान लीजिए मेरा नाम क्या है, मेरा नाम, मेरा नाम सुनैना है। मेरा नाम क्या है? सुनैना। अब मैं अपने बारे में बताऊंगी कि सुनैना को खेलना अच्छा लगता है, सुनैना ने आज खाना खाया, सुनैना को घर जाना है, सुनैना ने आज पिक्चर देखी, सुनैना ने आज होमवर्क नहीं किया। अब ये कितना अजीब लग रहा है, मैं जब अपने बारे में बात करूँगी मैं क्या कर बोलूँगी, मैं आज स्कूल जाऊँगी, मुझे खेलना पसंद है, मैंने आज खाना खाया, मैंने आज होमवर्क नहीं किया। अब मैंने अप, मैंने, मैं, मुझे, ये सारे शब्द मैंने सुनैना के लिए, क्योंकि सुनैना मेरा नाम है तो मैं सुनैना करके तो बात नहीं करूँगी। सुनैना को भूख लगी है, सुनैना को भूख नहीं लगी है, मुझे भूख लगी है, मैं ऐसे ही बोलूँगी ना, मुझे भूख लगी है। तो जो शब्द हम संज्ञा के बदले में प्रयोग करते हैं उन्हें हम संज्ञा सर्वनाम शब्द कहते हैं। जैसे वह घर जाएगा तो इसमें क्या आ गया, वह। उसे स्कूल जाना है तो उसे। ठीक है, उम्मीद करती हूँ आपको सभी को ये समझ में आए होंगे। इनकी खूब प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन सर्वनाम पढ़ने से पहले हमें किसको पढ़ना होगा, संज्ञा को।